तो स्वागत है आपका मेरे चैनल डेली अपडेट 3M में। चलिए देख लेते हैं 10 क्लास के फिजिक्स से कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होगा आपके बोर्ड एग्जाम के लिए। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब तथा बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि कोई भी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। चलिए पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, दो वक्रीय पृष्ठों से घिरे ठोस माध्यम को कहते हैं। ऑप्शन ए है गोलीय दर्पण, ऑप्शन बी है त्रिज्या, ऑप्शन सी है गोलीय लेंस, ऑप्शन डी है समतल दर्पण। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी गोलीय लेंस। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका कि वह गोलीय दर्पण जो बाहर की तरफ वक्रित हो, यानी बाहर की तरफ क्या हो, वक्रित हो, ऐसे हो बाहर की तरफ, अंदर का भाग कलई किया गया हो, उसे क्या कहते हैं? तो ऑप्शन ए है अवतल दर्पण, ऑप्शन बी है समतल दर्पण, ऑप्शन सी है उत्तल दर्पण, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका, इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा उत्तल दर्पण। उत्तल दर्पण इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए तीन नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। तीन नंबर क्वेश्चन है, जिस क्वेश्चन का जवाब आपको मालूम हो उसको आप कमेंट बॉक्स में पहले भी लिख सकते हैं। चलिए, उत्तल लेंस में बना प्रतिबिंब होता है बराबर और सीधा, वास्तविक और उल्टा, वास्तविक और सीधा, इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका वास्तविक और उल्टा होता है। पूछ रहा है आपसे कि उत्तल लेंस, तो उत्तल लेंस में बना प्रतिबिंब वास्तविक और उल्टा होता है। चलिए चार नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। चार नंबर क्वेश्चन है, उत्तल लेंस में जब बिंब एफ और टू एफ के बीच रखा जाता है तब बना प्रतिबिंब होता है। ऑप्शन ए है बड़ा और वास्तविक, ऑप्शन बी है छोटा और वास्तविक, ऑप्शन सी है छोटा और काल्पनिक, ऑप्शन डी है बड़ा और काल्पनिक। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए बड़ा और वास्तविक। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, गोलीय दर्पण में फो, फोकसांतर एवं वक्रता त्रिज्या के बीच संबंध होता है। ऑप्शन ए है आपका आर बराबर टू एफ, ऑप्शन बी है एफ बराबर ए आर, ऑप्शन सी है एफ बराबर two by R, option R option D है आर बराबर एफ बाई टू। तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए एफ बराबर आर बराबर टू एफ, ए आपका करेक्ट हो जाएगा। आर बराबर होता है आपका एफ बराबर होता है क्या आपका, एफ बराबर होता है आर बाई टू, यहीं से आर बराबर आपका हो जाएगा टू एफ, तो ए आपका करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है छः नंबर, सोलर सोलर कुकर में प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन ए है अवतल दर्पण, ऑप्शन बी है उत्तल दर्पण, ऑप्शन सी है समतल दर्पण, ऑप्शन डी है आपका उत्तल तथा अवतल दर्पण। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है सोलर कुकर में। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। सात नंबर क्वेश्चन है, एक उत्तल लेंस होता है सभी जगह, ऑप्शन ए है सभी जगह समान मोटाई का, बीच में बीच की अपेक्षा किनारों पर मोटा, किनारों की अपेक्षा बीच में मोटा। उत्तल लेंस कह रहा है तो उत्तल लेंस ऐसे होता है आपका, ऐसे होता है, तो किनारों की अपेक्षा क्या है, यह बीच में मोटा है, तो सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए सात नंबर आठ नंबर क्वेश्चन अब देख लेते हैं। आठ नंबर क्वेश्चन है आपका, आठ नंबर, अवतल लेंस का आवर्धन m बराबर होता है। तो अवतल लेंस के आवर्धन का सूत्र m बराबर होता है आपका v बट्टा में u, तो डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है नौ नौ को नौ नंबर क्वेश्चन है आपका, प्रकाश के अपवर्तन के कितने नियम हैं। तो ये तो क्वेश्चन हम कल भी आपको बताए थे, दो नियम होता है प्रकाश के अपवर्तन का। चलिए दस नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। दस नंबर, किसी माध्यम के अपवर्तनांक का मान होता है, यह आपका पूछ रहा है स्नेल का नियम पूछ रहा है, तो स्नेल का नियम होता है साइन साइन आई बटा में साइन आर को स्नेल का नियम कहते हैं, और ऑप्शन ए ही आपका करेक्ट है। तो आज के वीडियो में इतना ही। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद।